मजम्मत करिए।
ठीक है, राशिद अल्वी साहब, आठ लोगों की जान गई, चार लोगों की गाड़ी से कुचल के जान गई, चार लोगों को वहां लिंचिंग हुई। आप लिंचिंग के खिलाफ काफी बोलते हैं, उल्टा यह कहा जा रहा है कि वो तो एक्शन का रिएक्शन था, जब चार लोगों को मार दिया गया उसके बाद जब जब गाड़ी चढ़ गई उसके बाद लोगों ने गुस्सा आया, लोगों ने पीट पीट के मार दिया। लेकिन आप देखिए, क्या आपको लगता है एक्शन के रिएक्शन में इसी तरह से ढील दे देनी चाहिए हर जगह, हर मामले में, हर लिंचिंग के मामले में?
देखिए, मैं कहूंगा एक्शन का एक्शन का रिएक्शन हो सकता है, लेकिन कानून को हाथ में लेने की इजाजत किसी को नहीं दी जा सकती।
हो सकता है
जो भी है, जो हत्यारा है, जिसने कानून हाथ में लिया, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की सरकार एकदम कदम उठा लेती तो शायद ये नौबत नहीं आती। और टिकैत ने जो बयान दिया है कि एक्शन का रिएक्शन है, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, मुझे याद है गुजरात के अंदर जब कम्युनल राइट हुआ था और बाद के अंदर एक तबाही और कयामत बर्पा हो गई थी, तो उस वक्त अटल जी ने भी यही कहा था कि यह एक्शन का रिएक्शन है, और नरेंद्र मोदी जी ने भी यही कहा था कि यह एक्शन का रिएक्शन है। मुमकिन है टिकैत ने वही बयानात देखे हों, लेकिन मैं इसे सपोर्ट नहीं करता हूं, मैं इसे जस्टिफाई नहीं करता हूं। मेरा कहना है कि जो भी कानून हाथ में लेता है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और आज तीन दिन के रिमांड पे उसे भेजा है, क्या मजबूरी है भारतीय जनता पार्टी की, क्यों नहीं उस मंत्री को हटाते जो गुंडों की जुबान बोल रहा है? आपकी पार्टी की इज्जत दांव पे है, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा दांव पे है। क्या आप ऐसे ही लोगों को लेकर राजनीति करेंगे कि जो कह रहा है कि पता कर लो सांसद बनने से पहले मैं क्या था?
जी।
भारतीय जनता पार्टी को क्या हो गया है, क्यों नहीं उस मंत्री को हटाते? और आज जो खबर मैंने पढ़ी कि तीन दिन का रिमांड पे भेजा गया है, वहां पे वकील बैठा होगा, सख्ती के साथ बात नहीं की जा सकती, जबकि डीआईजी कह रहा है कि ये कोऑपरेट नहीं कर रहा इन्वेस्टिगेशन में। कैसे सच्चाई पता चलेगी, कैसे पता चलेगा, जस्टिस कैसे होगा? अकरबा मेरे करें कत्ल का दावा किस पर, वही कातिल, वही शाहिद, वही मुंसिफ ठहरे। जिन्होंने कत्ल किया है वही विटनेस बन जाएंगे और वही फैसला करेंगे। हमें कोई उम्मीद नहीं है कि लखीमपुर के अंदर कोई इंसाफ होगा जब तक मंत्री अपने पद पर मौजूद है।
तो आपको अदालत पे भी यकीन नहीं है। आप तो खुद इतने बड़े, आप तो इतने बड़े अधिवक्ता हैं यानी वकील हैं, आपको खुद आ, आ, यकीन नहीं है अदालत के ऊपर, अदालत पे भी यकीन नहीं है आपको अल्वी साहब?
मुझे मुझे ताज्जुब है, आप मुझे बताइए तो सही, अदालत ऐसा कैसे कर सकती है? जब डीआईजी कह रहा है कि ये कोऑपरेट नहीं कर रहा है इन्वेस्टिगेशन में, और अदालत कंडीशनल रिमांड दे रही है पुलिस को कि एक वकील वहां बैठा रहेगा, इसके साथ ज्यादती नहीं होगी, इससे सिर्फ सवाल जवाब होंगे।
तो डायरेक्ट फांसी तो नहीं लगाई जा सकती जब तक केस नहीं चलेगा। जांच की प्रक्रिया तो ऐसी ही होती है। ठीक है सुधांशु त्रिवेदी, जवाब। मुंसिफ भी वही है और कातिल भी वही है, जवाब।
देखिए, हाँ देखिए, मैं बिल्कुल जवाब देता हूं। जो राशिद अल्वी साहब ने बोला, मैं पूरी विनम्रता के साथ उनका प्रतिवाद करता हूं। नंबर वन, अटल जी ने ऐसा कभी नहीं बोला। नंबर दो, मोदी जी ने ऐसा कभी नहीं बोला। और जिस इंटरव्यू की बात की जाती है, मैं दर्शकों से कहता हूं, वो जी टीवी को दिया गया इंटरव्यू था, कोई भी जाके नेट पे चेक कर ले, मोदी जी ने क्रिया की प्रतिक्रिया शब्द कभी नहीं बोला है। हां, मगर इस देश में क्रिया की प्रतिक्रिया बोला गया है सर्वोच्च स्तर से। पांच हजार सिखों के कत्लेआम के बाद राजीव गांधी जी ने कहा, बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। इतना बड़ा स्टेटमेंट, पांच हजार लोग जिसमें पुलिस की गोली से भी वही बेचारे मारे गए और, और दंगों में भी वही मारे गए। यह दंगा नहीं था, पांच हजार के पांच हजार एक ही कम्युनिटी के मारे गए, यह नरसंहार था। उसके बाद सर्वोच्च पद पर बैठा व्यक्ति कहता है कि धरती हिलती है जब बड़ा पेड़ गिरता है, और वही मुंसिफ था राशिद अल्वी साहब, वही मुंसिफ था जो मुजरिम था, और उसी सरकार के जेरे इंतजाम तमाम प्रकार की जांच चल रही थी। मगर मैंने कभी नहीं सुना कि किसी कांग्रेस के नेता ने कहा हो कि इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने ऐसा बोला है तभी सही जांच हो पाएगी। और तो छोड़िए, मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव, चौबीस हिंदू मर गए थे, अगर चालीस भी मर जाते तो गम नहीं था, इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता था कि मैंने मरवा दिए थे। यह नहीं कहा पुलिस फायरिंग में मर गए थे, मैंने मरवा दिए थे। और उस सरकार को कांग्रेस ने समर्थन दे के बचाया, किसी ने नहीं कहा कि उस मुख्यमंत्री से कहिए इस्तीफा दे। और यहां, यहां गृह राज्य मंत्री हैं, और उसके बाद अल्वी साहब खुद बोले कि पुलिस ने कहा है कि वो कोऑपरेट नहीं कर रहा है लड़का, इसलिए कितने दिन की रिमांड मांगी? चौदह दिन की। मैं चुनौती से कहता हूं कि कभी किसी भी पार्टी की सरकार रही हो, वहां सत्ताधारी दल के किसी मंत्री के बेटे के लिए पुलिस ने यह लिख के दिया है कि कोऑपरेट नहीं कर सकते, और न्यायालय ने तीन दिन की रिमांड दी, पुलिस ने चौदह दिन की रिमांड मांगी थी। तो मेरे विचार से अब आगे से यह आरोप लगाना छोड़ देना चाहिए कि पद पे रहते हुए रहने के कारण जांच प्रभावित हो सकती है। और मंत्री स्वयं यह बोल चुके हैं कि यदि यह प्रमाणित हो जाए कि मेरा बेटा घटना स्थल पे था, यह उन्होंने नहीं कहा कि दोषी साबित हो जाए, घटना स्थल पे था तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, ये टीवी चैनल्स पे ऑन रिकॉर्ड है।
ठीक है, जवाब,
तो मेरे बोलने का तो कोई औचित्य नहीं रह जाता इस बात पर।
जवाब, जवाब रा, रा, राशिद अल्वी साहब। एक्शन का रिएक्शन तो पहले भी लोगों ने देखा है।
देखिए, एक बात तो मैं ये कहूंगा, मैं एक बात तो मैं ये कहूंगा कि वाजपेयी जी की मैं बहुत इज्जत करता हूं। मैं लोकसभा का मेंबर था उनके साथ, और लोकसभा में मेरा भाषण है और अटल जी ने पार्लियामेंट के अंदर कहा था, लेकिन मैं इस बहस में नहीं जाता हूं। सिखों के साथ जो हुआ बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। कांग्रेस उसके लिए माफी भी मांग चुकी है और आज भी जेलों के अंदर बहुत लोग जिन्होंने उस जमाने के अंदर गुनाह किया था वो जेल के अंदर मौजूद हैं, आज भी मौजूद हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन आज ये कहना कि मुलायम सिंह यादव ने ये कहा था, इसका कोई सबूत नहीं है। मुझे याद नहीं पड़ता कि मुलायम सिंह यादव ने ऐसा कहा था। आज तो सवाल लखीमपुर का है, लखीमपुर के अंदर क्या हो रहा है? क्या आप इसे जस्टिफाई करते हैं कि छह दिन तक उनका बेटा टीवी पे इंटरव्यू देता रहे, कोई गिरफ्तारी ना हो, और अगर मंत्री कह रहा है कि एट द स्पॉट अगर था तो आप उस लड़के के साथ जुल्म क्यों कर रहे हैं भाई? योगी आदित्यनाथ से कहिए क्यों उसे गिरफ्तार कर रखा है जब वो एट द स्पॉट था ही नहीं, तो उस पर जुल्म क्यों कर रहे हो भाई भारतीय जनता पार्टी के लोगों? एक ही बात तो सही हो सकती है, या तो वो स्पॉट पे था या नहीं था। अगर नहीं था तो उसको गिरफ्तार नहीं होना चाहिए, और अगर था तो मंत्री झूठ बोल रहा है, उसका इस्तीफा होना चाहिए। यह कैसे मुमकिन है भाई कि बागबां भी खुश रहे और खुश रहे सयाद भी, दोनों काम नहीं हो सकते हैं। और मुझे तो ताज्जुब होता है, लखीमपुर के वाकये को आप जस्टिफाई कर कैसे सकते हैं? भारतीय जनता पार्टी के नेता कैसे कर सकते हैं? कि मैं बहुत सच्चाई के साथ आपको एडवाइस दे रहा हूं, मेरे दोस्त हैं ये, भारतीय जनता पार्टी की प्रेस्टीज में कमी आ रही है, इज्जत में कमी आ रही है, प्रधानमंत्री की इज्जत में कमी आ रही है। योगी के बारे में तो मैं कुछ कहना ही नहीं चाहता, उनके खिलाफ तो खुद तेरह क्रिमिनल केसेस थे, अपने आप विड्रा कर लिए, उनसे कोई उम्मीद ना उत्तर प्रदेश को है ना हिंदुस्तान को है। लेकिन आप लोग अपनी इज्जत के साथ खिलवाड़ क्यों कर रहे हो? क्यों नहीं उस मंत्री को इस्तीफा दिलवा देते? क्या उसके बगैर काम नहीं चल सकता? भारत सरकार नहीं चल सकती? देश नहीं चल सकता? क्या?